नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका हमारे हिंदी साहित्य चैनल में। और जैसा कि सभी को जानकारी है, हम एक नए विषय के साथ आपके सामने प्रस्तुत होते हैं। और आज हम 9 जुलाई की महत्वपूर्ण घटनाओं पर चर्चा करेंगे, जो हमारे इतिहास में जो विशेष जानकारी है 9 जुलाई की, उसकी चर्चा हम इस वीडियो में करेंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दें और शुरू करते हैं। तो 9 जुलाई को जो है मित्रों, अमेरिका में पहले प्राकृतिक गैस के कुएँ की खोज 1815 में की गई थी। ठीक है तो अमेरिका में पहले प्राकृतिक गैस के कुएँ की खोज जो है वो 9 जुलाई 1815 को हुई थी। दूसरा है, दक्षिण अमेरिकी देश अर्जेंटीना ने 1816 में स्पेन से स्वतंत्रता हासिल की। यानी जो स्पेन देश है, उसने 1816 9 जुलाई 1816 को क्या किया? अपनी स्वतंत्रता हासिल की थी। फिर तीसरा है, कनाडा के मॉन्ट्रियल शहर में जो है अठारह को 1100 निर्माणाधीन स्थल भयानक आग की चपेट में आने से खाक हो गए थे। अगला है, भारत देश का पहला stock exchange, Bombay stock exchange की स्थापना जो है 1875 में हुई थी 9 जुलाई को। फिर पहली विंबलडन टेनिस प्रतियोगिता का आयोजन भी जो है 9 जुलाई 1877 में हुआ था मित्रों। फिर अमेरिकी अखबार द वॉल स्ट्रीट जर्नल का प्रकाशन भी 9 जुलाई अठारह में शुरू हुआ था। फिर है डैनियल विलियम्स ने 9 जुलाई अठारह सौ तिरानवे में पहली बार बिना एनिस्थीसिया के एनिस्थीसिया के ओपन हार्ट सर्जरी की और नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी ने 9 जुलाई 1944 में भारत को ब्रिटिश शास्त्र से स्वतंत्र कराने के लिए आज़ाद हिंद फौज का नेतृत्व भी मित्रों जो है वो स्वीकार किया था। और आज के ही दिन 9 जुलाई भारत की प्रथम पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन और छप्पन की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यावन में हुई थी 9 जुलाई को ही। और वन्य वन्यजीव बोर्ड की तरह, सॉरी, वन्यजीव बोर्ड की तरफ़ से उन्नीस सौ उनहत्तर में शेर को देश का राष्ट्रीय पशु चुना गया था मित्रों। कितनी महत्वपूर्ण बात है क्या कि जो है 9 जुलाई को ही जो है वन्य जीव बोर्ड की तरफ़ से जो है उन्नीस सौ उनहत्तर में शेर को क्या राष्ट्रीय पशु चुना गया था मित्रों। फिर है सोवियत संघ ने उन्नीस सौ बहत्तर में भूमिगत परमाणु परीक्षण किया था। तो कितनी महत्वपूर्ण जानकारी हमको मिली है और जानकारी प्राप्त करेंगे। तो ब्रितानी महारानी के प्रतिनिधि के रूप में राजकुमार चार्ल्स ने 1973 में 300 साल पुराने उपनि, उपनिवेश बहामास में आखिरी रात बिताई। फिर मार्गरेट थैचर ने, मार्गरेट थैचर ने 1982 में ब्रिटेन की प्रधानमंत्री के रूप में अपने दूसरे कार्यकाल की जो है वो शुरुआत की थी। लंदन में भारत के खिलाफ तीसरे टेस्ट मैच में इंग्लैंड के ऑलराउंडर एयान बोथम ने अपने कैरियर का सर्वोच्च स्कोर 208 रन बनाया। यह मैच ड्रॉ समाप्त हुआ 9 जुलाई को। फिर दक्षिण अफ्रीका को ओलंपिक खेलों में दोबारा भाग लेने की अनुमति जो है 9 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे में मिली थी। फिर है फिजी में 2000 को सन 2000 में जॉर्ज स्पीट तथा सैन्य नेताओं के मध्य समझौता संपन्न हुआ था और 9 जुलाई को ही भारत द्वारा पाक सीमा पर दो चौकियाँ स्थापित करने की घोषणा जो है 2001 में की गई थी मित्रों। फिर दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति थाबो थाबो म्बेकी इसके पहले 2002 में अध्यक्ष बने थे और ऑर्गेनाइजेशन ऑफ अफ्रीकन यूनिट का नाम जो है वो 2002 में बदलकर अफ्रीकन यूनियन किया गया था। ठीक है तो ये है सारी महत्वपूर्ण जानकारी आपको याद रखनी है। तो वह 9 जुलाई थी जब भारत और पाक की सीमा पर दो चौकियों का निर्माण हुआ था मित्रों। और आगे जानकारी प्राप्त करते हैं और क्या जानकारी हमको प्राप्त होती है।
तो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ अफ्रीकन यूनिट का नाम 2002 में बदलकर जो है अफ्रीकन यूनियन किया गया था। और एथोपिया की राजधानी आदिस अबाबा में अफ्रीकी संघ की स्थापना 2002 में हुई थी। और एशियाई विकास बैंक ने 2004 में आतंकवाद से लड़ने हेतु अपने 42 सदस्य देशों के लिए एक कोष बनाया था। फिर है साइबेरिया के साइबेरिया के इरकुत्स्क हवाई अड्डे के रनवे पर 2006 को शिविर एयरलाइंस ए 310 के दुर्घटनाग्रस्त हो जाने के, सॉरी, हो जाने से कम से कम जो है 122 लोगों की जो है मौत हुई थी मित्रों। फिर भारतीय मूल के अमेरिकी वैज्ञानिक हिमांशु जैन को ग्लास साइंस के क्षेत्र में ध्यातत्व कार्य हेतु ओट्टो स्कॉट रिसर्च पुरस्कार 2007 में प्रदान किया गया था मित्रों। तो जो ग्लास है यानी कांच है तो उसकी खोज का श्रेय भी जो है वो भारत को दिया जाता है। ईरान ने 9 जुलाई 2008 में लंबी एवं मध्य दूरी तय, मध्य दूरी तक प्रहार क्षमता वाले नौ प्रक्षेपास्त्रों का परीक्षण जो है वो किया था। और अफ्रीका का सूडान 2011 में दो हिस्सों में बट गया। दक्षिण हिस्सा रिपब्लिक ऑफ साउथ सूडान बना। ठीक है तो यह सरकारी एग्ज़ाम की दृष्टि से भी बहुत महत्वपूर्ण है मित्रों। एक एक प्रश्न जो है वो महत्वपूर्ण है। अब हम 9 जुलाई को जिन व्यक्तियों का जन्म हुआ है उनके बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं मित्रों। तो 9 जुलाई को सिलाई मशीन के आविष्कार एलायस हाउस का जन्म 9 जुलाई 1819 में हुआ था मित्रों। जिन्होंने सिलाई मशीन का आविष्कार किया था उनका जन्म भी मित्रों कब हुआ था? 9 जुलाई को। फिर 1905 से 1910 ईस्वी तक का भारत का वाइसराय तथा गवर्नर जनरल रहे लॉर्ड मिंटो द्वितीय का जन्म भी 9 जुलाई 1845 में जो है हुआ था। फिर राष्ट्रीय कांग्रेस के राजनेता, संसदीय मामलों के मंत्री तथा मध्य प्रदेश के भूतपूर्व राज्यपाल सत्यनारायण सिन्हा का जन्म भी जो है 9 जुलाई 1900 ईस्वी में जो है हुआ था। फिर दूसरी लोकसभा के सदस्य मनक भाई अग्रवाल का जन्म भी 9 जुलाई 1923 में हुआ और प्रसिद्ध अभिनेता एवं निर्देशक हिंदी फ़िल्मों में गुरुदत्त के नाम से प्रसिद्ध वसंत कुमार शिव शंकर पादुकोण का जन्म भी 9 जुलाई 1925 में हुआ था मित्रों। फिर फ़िल्म निर्माता, निर्देशक और पथ पटकथा लेखक के बालाचंदर का जन्म जो है 9 जुलाई 1930 में ही हुआ था। यह भी आपको याद रखना है। और प्रसिद्ध फ़िल्म अभिनेता संजीव कुमार का जन्म भी 9 जुलाई 1938 में जो है वो हुआ था मित्रों। तो यह भी आपको याद रखना है, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी हम आपके लिए लाते हैं, तो वीडियो को शेयर कर दें ज़्यादा से ज़्यादा और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को भी प्रेस कर देना मित्रों, ठीक है। और हमें कमेंट करना ना भूलें। तो इस बिंदु में हमको जानने को मिला कि जिन्होंने सिलाई मशीन का आविष्कार किया था उनका जन्म भी क्या है, 9 जुलाई को हुआ था और उनका नाम था जो है एलायस हाउस, ठीक है। और जो फिल्म अभिनेता संजीव कुमार थे उनका जन्म भी जो है 9 जुलाई 1938 में हुआ था मित्रों। अब हम 9 जुलाई को जिन व्यक्तियों का जो है निधन हुआ था उनके बारे में भी एक चर्चा कर लेते हैं। तो 9 जुलाई को जो है धार्मिक उपदेशक चैतन्य देव का निधन 9 जुलाई 1533 में हुआ था। फिर सुप्रसिद्ध शायर शेरी भोपाली का निधन भी जो है वो 9 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था। तो इन दो महान व्यक्तियों का जन्म, दो प्रसिद्ध व्यक्तियों का जन्म जो है वो 9 जुलाई को ही हुआ था मित्रों। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को शेयर कर देना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। फिर मिलेंगे इसी तरह के प्रश्न पत्रों के साथ और वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।